नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। पिछले वीडियो में हमने बात की थी बच्चेदानी में बनावटी खराबियों के बारे में, जिन्हें हम मुलेरियन अनोमलीज के नाम से जानते हैं। उन्हीं मुलेरियन अनोमलीज में हमने आपको बताया था कि जो नॉर्मल बच्चेदानी है वह दो बच, दो ट्यूब से मिलकर एक बच्चेदानी बनती है और इन दोनों ट्यूब्स के जुड़ने के कारण बीच में कई खराबियां हो सकती है कि जो बीच का पर्दा है वो एब्जॉर्ब नहीं होता या दोनों बच्चेदानी जुड़ती नहीं है तो दो बच्चेदानी बन जाती हैं। तो इसीलिए आपने किसी किसी महिला में सुना होगा कि दो बच्चेदानी है या बच्चेदानी के दो मुंह हैं या बच्चेदानी के अंदर पर्दा है। तो आज हम बच्चेदानी के पर्दे के बारे में ही बात करेंगे, जिसे हम सेप्टेट यूट्रस के नाम से जानते हैं। सेप्टेट यूट्रस क्या होता है, इसके क्या इफेक्ट हैं और इसे कैसे पता लगाया जा सकता है और इसका क्या ट्रीटमेंट है, इस वीडियो में इसी के बारे में आज हम जानकारी हासिल करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि सेप्टेट यूट्रस क्या होता है, यानी बच्चेदानी का पर्दा क्या होता है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, दो ट्यूब के मिलने के कारण एक बच्चेदानी बनती है और जब बीच का जो पर्दा है वो एब्जॉर्ब नहीं होता, यानी कि वहीं रह जाता है, ख़त्म नहीं होता और वो बीच में ज्यों का त्यों रह जाता है, तो बच्चेदानी अंदरूनी तौर पर दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है, जिसे हम सेप्टेट यूट्रस कहते हैं। ये जो सेप्टम है ये बच्चेदानी के फंडस से, यानी कि टॉप मोस्ट पार्ट से शुरू होकर नीचे बच्चेदानी के मुंह यानी सर्विक्स तक आता है, तो इसे कंप्लीट सेप्टम बोलते हैं। जब फंडस से सर्विक्स तक आता है तो कंप्लीट सेप्टम है, लेकिन अगर ये सर्विक्स से पहले कहीं खत्म हो जाता है, यानी आधे में ऊपर या नीचे तक, यानी ये वन फोर्थ हो सकता है, थ्री हाफ हो सकता है, थ्री फोर्थ हो सकता है, तो उसे हम पार्शियल सेप्टम के नाम से जानते हैं, यानी कि अधूरा सेप्टम। सर्विक्स तक आने वाला कंप्लीट सेप्टम, बीच में छूटने वाला पार्शियल सेप्टम। इसके अलावा सर्विक्स के अंदर भी ये सेप्टम परसिस्ट कर सकता है, रह सकता है, तो उसको सेप्टेट सर्विक्स बोलते हैं। कई बार इसको दो सर्विक्स के से भी कंफ्यूज किया जा सकता है। और यही पर्दा आगे नीचे बच्चेदानी के रास्ते में यानी वजाइना में भी एक्सटेंड होता है, तब सेप्टम वजाइना बोलते हैं। और इस तरीके की वजाइना में एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बट कभी-कभी हस्बैंड वाइफ के मिलने में इंटरकोर्स के दौरान उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। अगर बहुत ज़्यादा थिक है पर्दा, अगर एक साइड है, एक साइड की वजाइना छोटी है और एक साइड की वजाइना बड़ी हो जाती है, तो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है।
तो इस तरीके से आपने समझा कि सेप्टम के तीन तरह का सेप्टम होता है, Uterine Septum, cervical Septum और वजाइनल सेप्टम। और Uterine Septum कंप्लीट सेप्टम हो सकता है, पार्शियल सेप्टम हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि इसका पता कैसे लगेगा। इसका पता, जैसे वजाइनल सेप्टम है तो जब आप गायनिकोलॉजिस्ट को दिखाने जाते हैं, जब आपकी आ, महिला डॉक्टर आपका नीचे से चेकअप करती है तो हमें पता चल जाता है नीचे से देखने से कि वजाइना के अंदर सेप्टम है या नहीं है। सिंपल टू फिंगर से और आंखों से देखने से भी पता चल जाता है। और दो सर्विक्स का या सेप्टेट सर्विक्स का भी पता जब नीचे से औजार डालकर देखा जाता है, यानी स्पेकुलम टेस्ट किया जाता है, तो उससे पता चल जाता है कि दो सर्विक्स है, सेप्टेट सर्विक्स है। लेकिन बच्चेदानी के अंदर का जो सेप्टम है, जैसे कि Uterine Septum जिसे बोलते हैं, उसके बारे में पता लगाने के लिए हमें कुछ जांचों का सहारा लेना पड़ता है, जिसे सोनोग्राफी कहते हैं। सोनोग्राफी जो नीचे से की जाती है, एक ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी होती है और एक पेट से की जाने वाली ट्रांस एब्डोमिनल सोनोग्राफी होती है। दोनों ही सोनोग्राफी से इस चीज़ का पता लगाया जा सकता है कि बच्चेदानी के अंदर पर्दा है, नहीं है, नॉर्मल है या और कोई एबनॉर्मेलिटी है। लेकिन टीवीएस यानी कि transvaginal sonography trans abdominal sonography से ज़्यादा बेटर होती है, उसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है और वो अच्छे से ज़्यादा बारीकी तौर पर देख पाती है। टीवीएस बच्चेदानी के रास्ते के द्वारा यानी वजाइना में प्रोब डाल के की जाती है, इसलिए इसे ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी कहते हैं। इसमें हमें दो होने का पता चल जाता है बच्चेदानी का, लेकिन कई बार इसमें ये कंफ्यूजन रहता है कि ये दो बच्चेदानी है यानी बाइकॉर्नुएट यूट्रस है या सेप्टेट यूट्रस है, यानी कि एक बच्चेदानी के बीच में पर्दा है या दो बच्चेदानी अलग-अलग बनी हुई है। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन कई बार सोनोग्राफी में रहता है, तो उसको कंफर्म करने के लिए हमें फिर थ्री डी सोनोग्राफी की या एमआरआई की ज़रूरत पड़ती है। थ्री डी सोनोग्राफी एक तरीके से पूरी बच्चेदानी को थ्री डी में दिखाती है, जिससे कि हमें कंफर्म पता चल जाता है कि दो बच्चेदानी है या Uterine Septum है, क्योंकि ये डायग्नोसिस बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इसमें गलती होती है तो ट्रीटमेंट में प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि दोनों का ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग है, बिल्कुल सेपरेट है, दोनों की प्लानिंग बिल्कुल अलग है और दोनों का मैनेजमेंट भी बिल्कुल डिफरेंस है। इसलिए या तो थ्री डी सोनोग्राफी करा ले, नहीं एमआरआई सबसे बेस्ट है। एमआरआई में हम पूरे बच्चेदानी की जांच कर सकते हैं आराम से, दो बच्चेदानी, एक बच्चेदानी और कोई एसोसिएटेड एबनॉर्मलिटी हो वो भी साथ में पता लगाई जा सकती है, अंडेदानी के बारे में, ट्यूब्स के बारे में या और कोई पेट के अंदर खराबी हो तो वो भी साथ में पता लग जाएगी। तो यानी कि आप समझ सकते हैं कि इस बीमारी का पता लगाने के लिए हमें एक सोनोग्राफी तो बहुत ज़रूरी है। सोनोग्राफी में जब हमें कुछ कन्फ्यूज़न होता है, कंफर्म करने के लिए हमें एडवांस थ्री डी सोनोग्राफी की ज़रूरत पड़ती है या फिर हम एमआरआई करवाते हैं।
जब हमें पता लग गया कि हमारे बच्चेदानी में प्रॉब्लम है, यानी कि सेप्टेट यूट्रस है, ये बाइकॉर्नुएट यूट्रस नहीं है, क्योंकि ये पता करना बहुत ज़रूरी है, तो हम इसका मैनेजमेंट प्लान करते हैं। क्यों? क्योंकि इसके क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं वो हमें जानना एक बहुत ज़रूरी है। सेप्टेट यूट्रस का एज सच वैसे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कि आपका महीना नॉर्मल ही आता है लगभग, लेकिन कभी कभार महीने की इरेगुलरिटी यानी अनियमितताएं हो सकती है, पेडू में कभी कभी दर्द हो सकता है, लेकिन जो इसका मेजर इम्पैक्ट है, यानी जो सबसे मोटे तौर पर जो खराबी सामने आती है या इस बीमारी का जब पता लगता है, जब महिला हमारे पास आती है कि उसका बच्चा खराब हो गया है प्रेगनेंसी होने के बाद दो महीने पे, ढाई महीने पे या डेढ़ महीने के आसपास, यानी डेढ़ से ढाई महीने के बीच में अगर आप उसका बच्चे की धड़कन चली गई है या बच्चा डेवलप नहीं हो पा रहा, ग्रॉसली बच्चा लगा लेकिन उसका बढ़त नहीं हो पा रही है, तो फिर हमें इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसमें जब हम सोचते हैं, पता लगता है, तो कई बार सेप्टम यूट्रस निकल के आता है इसका कारण, क्योंकि जब बच्चा बच्चेदानी की नॉर्मल दीवार पर ना लग के जो बीच का पर्दा है इस पे जब रुक जाता है, यानी प्लासेंटा या बच्चे का इम्प्लांटेशन सेप्टम पर तब होता है, तो बच्चे को ग्रोथ के लिए पूरा ब्लड नहीं मिल पाता है, इसकी वजह से बच्चे की ग्रोथ नहीं हो पाती है और बच्चा का धड़कन जो है वो चला जाता है, जिसे कि हम मिस्ड अबॉर्शन के नाम से जानते हैं। तो कई बार लेडीज़ हमारे पास दो या तीन अबॉर्शंस की हिस्ट्री लेकर भी आती है, तब हमें उसका कंफर्मेशन करना होता है कि कहीं सेप्टेट यूट्रस तो नहीं है। अगर आपके साथ भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो तुरंत अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, एक बार राय ज़रूर लीजिए कि बच्चे क्यों ख़राब हो रहे हैं, या पेट में कोई मासिक अनियमितताएं आ रही है, या आपकी बच्ची में कोई दिक्कत आ रही है, तो ज़रूर ले, क्योंकि एक जन्मजात खराबी है ये ये बाद में नहीं बनती है। ये बच्चा जब पैदा हुआ है यानी बच्चा पेट में था तभी से ये प्रॉब्लम चली आ रही है, बट डायग्नोसिस इसका लेट हो पाता है, क्योंकि एज सच इसका वैसे कोई लाइफ पे कोई इफेक्ट नहीं आता है। अब जब आपको ये पता चल गया है कि सेप्टम यूट्रस है और आपके बच्चे सेप्टम यूट्रस के कारण ख़राब हो रहे हैं या आपकी जो प्रॉब्लम है वो सेप्टम यूट्रस के कारण हो रही है, तो आपका इसका इलाज भी ज़रूरी है। और इसका इलाज बहुत कॉम्प्लिकेटेड बिल्कुल नहीं है, बहुत आसानी से आज के समय में इसका इलाज उपलब्ध है। इसका इलाज हम हिस्ट्रोस्कोपी के द्वारा करते हैं। हिस्ट्रोस्कोपी का मीनिंग होता है बच्चेदानी की नीचे से दूरबीन से जांच। हिस्ट्रो यानी यूट्रस और स्कोपी यानी दूरबीन, यानी कि जो ये अगर इसको हम बच्चेदानी मानते हैं तो एक एंडोस्कोप या हिस्ट्रोस्कोप होता है जो बच्चेदानी के अंदर डाल के हम देख लेते हैं और अंदर का पिक्चर टेलीविज़न पे आता है, जिससे हमें अंदर क्या है एक्चुअल पोजीशन वो पता चल पाती है। और जब हमें ये दिखता है कि पर्दा है अंदर, तो इसी एंडोस्कोप दूरबीन के साथ में सीजर डालकर यानी कैंची डालकर इस पर्दे को कट कर दिया जाता है। इसको कट करने से जो बच्चेदानी के अंदर पर्दा है वो खत, कट कट हो जाता है, सेपरेट हो जाता है और बच्चेदानी नॉर्मल हो जाती है, यानी वापस से एक बच्चेदानी हो जाती है कि आइडियली तो ये कम नॉर्मली हो जाना चाहिए था डेवलपमेंट के दौरान, जब बच्चा बना था तभी हो जाना चाहिए था, बट कुछ बनावटी खराबी के चलते या कुछ प्रॉब्लम के चलते ये पर्दा एग्जिस्ट करता है, रिजॉर्व नहीं हो पाता, तो हम उसको नीचे से दूरबीन डालकर उसको कट कर देते हैं और कट करने से ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। और उसके बाद में अगर हमें फिर भी डाउट लगता है तो हम दो महीने बाद, तीन महीने बाद दोबारा दूरबीन डालकर देख सकते हैं कंफर्म करने के लिए कि अंदर और कोई प्रॉब्लम तो नहीं रह गई है, कहीं सेप्टम पूरा तरीके से ख़त्म नहीं हुआ हो, कुछ पोर्शन उसका छूट गया हो, तो वो दोबारा सिटिंग में, दूसरी सिटिंग में किया जा सकता है, क्योंकि कई बार सेप्टम की मोटाई काफ़ी ज़्यादा होती है और एक बार में वो पूरा कट नहीं कर पाते हैं, तो उसका सेकंड सिटिंग में हम उसको पूरा कर देते हैं। लेकिन ये ऑपरेशन करने से पहले हमें ये कंफर्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बाई कॉर्नुएट यूट्रस नहीं हो, यानी कि दो बच्चेदानी ना हो, ये पर्दा ही होना चाहिए। कि अगर दो बच्चेदानी और आप नीचे से यूँ कट करने लगेंगे तो यहाँ छेद हो जाएगा बीच में और वो गड़बड़ हो जाएगा, यानी कि कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो जाएगा। दो बच्चेदानी का इलाज पेट में से दूरबीन डालकर लेप्रोस्कोपी के द्वारा किया जाता है, जिसमें इन दोनों बच्चेदानियों को बीच में से इधर से इधर से कट करके फिर जोड़ दिया जाता है टाँके लगा के। तो ये एक अलग सर्जरी है और सेप्टम की एक अलग सर्जरी है। तो डायग्नोसिस बिल्कुल सही होना ज़रूरी है ताकि सही इलाज हो और सही डॉक्टर के पास आप आ, सही इलाज के लिए जाएं। ये कि दूरबीन का प्रोसीजर है और दूरबीन से बिल्कुल आपको मॉर्बिडिटी यानी कि आपको प्रॉब्लम कुछ नहीं आती, ब्लड लॉस कुछ नहीं होता, चीरा नहीं लगता है, दर्द नहीं होता है। सुबह से शाम में आप घर जा सकती हैं, इसमें हॉस्पिटल में स्टे करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और आराम से आप इसका ट्रीटमेंट करवा सकती हैं। और अगर आपके बच्चे ख़राब हो रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि बच्चेदानी में सेप्टम है, तो उससे आज आप तुरंत, आज की आज यानी दो घंटे तीन घंटे के अंदर आप इससे फ्री हो सकती हैं। तो मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा, इससे जानकारी कुछ मिली होगी आपको और ये जानकारी आप अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से ज़रूर शेयर करेंगे। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर जयपुर दूरबीन के Youtube channel को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे आज तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आगे के वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद।